उत्तर परदेश के जनपद मुझफवनगर पुलिस ने मा बेटी की हत्या के मामले में संसनिकेज खुलासा करते हुए महिला के प्रेमियर उसके एक साथी को गिरफतार किया है हत्या की वारदात को अंजाम अवैस संबंदों के चलते दिया गया था क्योंकि आरोपी युवक युफती से तंग आ चुका था और पीसा छुडाने के लिए उसने अपने साथी के साथ मिलकर महिला और उसकी पांच वर्चिया मासूम बेटी की हत्याकर शव नगर कोत्राली शेत्र के स्तित खाली प्लाट में फैक दिया था दरसल माबेटी के हत्या की वारदात को अंजाम बाई जन्वर को ही दे दे गया था हत्या के बाद दोनों शवों को नगर कोत्राली शेत्र के मेरेड रोड इस्तित खाली पड़े एक प्लाट में फैक कर दोनों और भी फरार इसके बाद चार फर्यूर को दोनों माबेटी के शव उस प्लाट से पुलिस ने बरामत किये थे पुलिस ने इस पुरे मामले में जांच पड़ताल की तो मर्तक मैला की पैचान शबनत पत्नी जमशेद निवासी जस्वन थानत तितावी शेत्र के रूप में हुई और दूसर को ने पुलिस पूस्ताच में यह भी बताया कि हत्या की वारदात को अंजाम सिर्फ इसलिए दिया गया था तो कि अरोपी यूवक हरी राज के शबनम से अवैसम मनते और अब हरी राज शबनम से पीछा चोड़ाना चाहता था हरी राज ने बताया कि शबनम अब लगातार उसे परिशान कर रही थी जिस वज़े से तंग आकर हरी राज ने अपने साती के साथ मिलकर शबनम की हत्या करने का प्लान मनाया मा बेटी के सत्याकान के दोनवारोपियों को पुलिस ने गिराफतार कर जेल बेज दिया है क्राइम स्टूरी के लिए उत्तर परदेश के मु इंटरोगेशन के बाद वो यह है कि जो मिर्तिका थी उसके अपने ही गाओं जसोई के एक व्यक्ति के साथ अवेज संबन थे करीब डेड़ साल से चल ले थे अब वो उसकी दवाब बनाने लगी थी क्योंकि उसकी शादी होने वाली थी उससे लड़के की जो इसमें अभि एकमेल करके पैसे लेना और उसकी साधी ना हो पाई इसके लिए वो उसके प्रेशर डालती थी तो उसने इस से चुटकारा पाने के लिए करीब 15 दिन पहले अपने एक और मित्र से इस पूरे मामले में चर्चा की इन्होंने संयुक्त रूप से यह योजना बनाई की इसे शहर में ले जाके कहीं एकांद के इस्थान पे इसका काम तवाम कर दिया जाए।